गुद मॉनिंग देखो बच्चो मुझे बहुत सरे बच्चो कोई कॉमेंट्स आ रहे ही कि शर आप लोग chemistry के बिपर इमपॉर्टन देदू आप chemistry 1 की importance मैं ने लाये है आच एक्चिल मैं मैं कोई chemistry पढ़ाता नहीं हूं और मुझे chemistry को कुछ इतना कुछ खास आता भी नहीं है, मैं पहले ही explain कर रहा हूँ, ये कोई expert teacher है मेरे दोस, उन्होंने मुझे कुछ questions लिखके दिये, वही questions आपको board पे लिखके दे रहा हूँ, बिल्कुल मेरे मन का एक भी इसमें sentence नहीं है, मैं repeat कर रहा हूँ, लेकिन बच् C1 और C2 के questions करने के बाद हर कोई बच्चा surety, उन्होंने surety बोला कि अच्छे खासे numbers ले सकता, ये fixed questions ही हुआ, हमेशा बहुत बार ज्यादा आते हैं, और इसमें से question मतलब अच्छे खासे number आने के लिए उन्होंने question दे चुके है, मैं expert नहीं हूँ, मैं physics अच्छे पढ़ा यहां पर मैं आपकी लिए quick revision, एक गंटे में chapter cover करना है, 45 minute में कैसे के ना है, 80 minute में कोई chapter cover करके दे रहा हूँ, ये 20 के 20 topic दे रहा हूँ, ये lecture हमका आपको 100% लिद देखना है बच्चो, ताकि आपको 90 भी cross कर सकते है, 10 दिन में भी आप लोग 80 क्रोस करेंगे, बच्चो इत बच्चो मैं sure बताता हूँ, आज से भी 10 दिन भी आप लोग अच्छे मेरे lecture देखे, एक गंटे में एक lecture देखे, आप लोग 80% ले सकते हो, 80 marks ले सकते हो, 100% ले सकते हो, मैं पूरे की पूरे chapter wise, हर questions बहुत अच्छी तरह से explain करनी की कोशिश करना हूँ, उसमें थड़ा fast हो बार देखने से, आज भी आप physics में अच्छे खासे नंबर ला सकते हो, मतलब किसी की grouping ने रही तो physics के कारण grouping जाती है ना, तो physics के कारण मैं grouping लाऊंगा बच्चो आपकी, मैं guarantee बता रहा हो बच्चो, मैं आपको इतना motivational इसलिए कर रहा हूँ, कि बच्चो ये बहुत important चीज है, आज हम लोग discussion इसलिए कर रहे हैं, ये चीज क्योंकि chemistry के questions तो दे रहा हो साथ में physics की इसलिए बता रहा हूँ बच्चो, कि physics में आप लोगों को मैं sure rate बता रहा हूँ, 80 mark अगर आते तो आपकी grouping PCM भी या PCB या PCM की दोनों की grouping के लिए बहुत help करूंगा बच्चो, मैं ये बहुत अच्छे expert teacher दून के निकालाय मैं मतलब बहुत search किया, बाद में उन से जाके मिला, मेरे अच्छे खासे दोसी निकल गए, और उन्हें ने बहुत अच्छी तरह से महिनत से ये question दिये है, तो distinguish between the crystalline and amorphous solid, बच्चो मेरे pronunciation भी बराबर नहीं आएंगे, क्योंकि कुछ भी नहीं पढ़ता हूं हमेशा, मुझे पता है, myology के तो आते हैं अच्छे, मैं असके भी आते है question लेकिन मुझे chemistry इतना अच्छा नहीं लगता था, इसलिए मैं नहीं करता था इतना अच्छा, ठीक है, numerical based on density of units, ये numerical आ सकता है, numerical based है, calculation of mole fraction, molarity, molality है, और molarity of, यहाँ पर अपके पास जो दिया है बच्छो ये natric acid, natric acid solution, containing that 12.2 percentage of natric acid, given density दिवाले natric acid q is equal to 1.038 gram per centimeter cube, या centimeter cube universe भी बोल सकती है, define the qualitative properties, define अच्छे करना बच्छो, इसमें से define maximum time आती रहती है, और ये आने की chances है, उसके बाद में, ये define आ सकती है, ये भी define आ सकती है, define अच्छे तरह से देखना है बच्छो आप लोगों को, ये जो define दी वाली है, ये भी define अच्छे तरह से करना है, बाद में state and explain the faraday first law of electrolysis, ये भी question अच्छा करना बच्छो, ये question sure बोल के आने वाले है, इसमें से 15 question दिये वाले बच्छो, 15 से कम से कम 7 questions आ सकते है, 7 questions अना मतलब कम नहीं बच्छो, minimum आप paper C1 में minimum इस पे 15 to 20 mark आने के chances बच्छो, इतने question से 15 mark या 20 mark आने के chances जो बोड पे लिखे है 15 से 20, और दूसरे paper में भी, मतलब ये C1 की बात चलुए, C2 में भी बच्छो, अगर 15 या 20 mark आ गया, तो 30 to 40 mark का paper कवर होगा, 30 practical में, तो बच्छो, आप 7 या 70 mark भी cover कर सकते हैं, 15 question C1 के लिए दूँगा, C2 के भी 15 ही question दूँगा, ज्यादा questions नहीं दिये उन्हें, ठीक है, write a state and explain the faraday first law of electrolysis, अच्छा questions करना है, guarantee बच्छो ये question की, अच्छी तरह से करके रखना ये आ सकता है, write down the cell reaction during the discharging on lead accumulator, discharging cell होता है, इसका जो reaction होगी cell की, वो भी अच्छी तरह से करके रखना, ये question भी आ सकता है, numerical best on question होता है बच्छो, एक होता है, molar, conductivity और e-cell, इसके उपर जो है बच्छो, ये e-cell के उपर भी सवाल आने की chances है, numerical best, और ये भी जो है बच्छो, ये थर्ड question दिया था मैंने, ये भी ये numerically best पे है, numerical अच्छी तरह से करके रखना, आपको पता है बच्छो, numerical बहुत कम आता है, केमेश्टर में, पहले 5 chapter में numerical है, उसके बाद में numerical नहीं है, आट नमर का question है, what is mean by the correction in least the method used to the protections on correction, ये भी अच्छी तरह से करके रखना है, numerical based on maximum work done, ये numerical आपते ही रहता है, बच्छो, maximum time, numerical based on maximum work done, ये अच्छी तरह से करना है, 10 number is state and explain the second law of thermodynamics, कौनसा, state and explain the second law of thermodynamics, ये question अपको दिखाई तो तरहा है, बच्छो, ये question आपको दिखाई तो तरहा है, बच्छो, ये बहुत बार मैं shooting करता हूं लेकिन question ही नहीं दिखाई देते है, ऐसा भी बहुत बार हो चुका है, ओके, देखो, state and explain the second law of thermodynamics, पहले था, first law of faraday's law है, अब thermodynamics का second law है, ठीक है, what is mean by the pseudo first order of reaction, अच्छी तरह से करके रखना, what is mean by the pseudo first order reaction, ये question अच्छे करना है, राइड assumption on collision theory on reaction rate, ये भी अच्छी तरह से करके रखना है बच्छो, उसके बाद में define करना है आपको, यहाँ पे metal currency और ये para और hydro, ये भी अच्छी तरह से करके रखना है, यहाँ पे state and explain the anomalies of vivarious of nitrogen and fluorine, ये 14 question दिये है, ये लास्ट को questions ये देऊंगा बच्छो आपको, और इसे को end up करेंगे, ठीके और एक question देना, ये अगर screenshot निकाल ना है तो निकाल सकते हैं आप लोग, ये बहुत important question है बच्छो, ये questions मैंसे मैं बता रहाँ बच्छो, 15 mark के उपर ही questions आ सकते है, हमारा 15 number का questions है बच्छो हमार इसमें दीवाले बच्छो हम लोगों के पास number one, ठीके, ammonia by hyper process, ठीके, number one, number two ये बच्छो, sulfuric acid, sulfuric acid by contact process, by contact process, ठीके, ये बच्छो, 15 number का भी question अच्छा, how will you prepare, ये भी अच्छी तरह से, ये दो, मतलब ये 15 सवाल अच्छी तरह से, आप लोगों करोगे बच्छो, मैं आपको guarantee के साथ बता रहाँ, guarantee के साथ, 15 mark, C1 में, C2 में, 15 mark, 30 mark, के उपर हो सकता है, 70 भी हो जाए, practical के 30, ये 40 क के आपो पकड़ना, 70 mark, आज भी ले सकते हो, बहुत जादा करने की ज़रत नहीं है, जो दे रहा हूँ, उसको अच्छी तरह से, उसको पर numerical budget question से, उसको भी अच्छी तरह से करना है, इसके आपा बच्छो, मैं दुबारा बोड़ा हूँ, फिजिस का जो भी revision चालू है, quick revision, rapid revision बोल सकते है, fast revision बोल सकते है, एक गंटे में एक chapter complete करने का जो तरीका मैंने अपके लिए धूंड के रखा है, एक गंटे में एक chapter, 15-15 lecture होते बच्छो, मैं एक गंटे में cover करके दे रहा हूँ, एक गंटे में, ये possible नहीं होता बच्छो, और दुसरी बात, मुझे क्योंकि रोज नियर अबट लिए 500 बच्चो के कॉमेंट्स आपे, 500 बच्चो के मिनिमम मुझे मैसेज भी आते रहते है, सर ये करो, वो करो, वो करो, सब का पढ़ना, उसमें भी तिन, तिन, चार, चार, लेक्चर यहाँ पे upload करना, बच्चो एक लेक्चर तायरी करने के ल मुझे यही चाप्टर बच्चो एक घंटे में कवर करके देना, how it's possible, आप भी सोचे मेरे बारे में, तो सोच समझ कर मुझे कॉमेंट्स करते रहो, थोड़ा मुझे भी हिल्प होना चाहिए, बच्चो इसके अलावा मेरा एक न्यू चाइनल है, उस पे जाके आप लोगों आपको लाइक और सब्क्राइब कर भी करना है, अलन, फैन, बाई, मुकेश, नायक, ठीक है बच्चो इस चाइनल पर जाके आपको सब्क्राइब करना है, थैंक्स पर वाशिंग इस वीडियो और बेश्लब पर यूर एक्जामिनेशन